अस्सलाम डियर व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही फेमस नॉवल Gulliver's Travels को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि Jonathan Swift ने लिखा है। Dear viewers, Jonathan Swift thirtieth November 1667 को पैदा हुए और उनकी डेट ऑफ डेथ 19 अक्टूबर 1745 है। डियर व्यूअर्स, Gulliver's Travels को अगर हम देखें तो ये बेसिकली फोर ट्रैवल्स पे मुश्तमिल है। ये फोर बेसिक ट्रैवल्स में फर्स्ट ट्रैवल है Lilliput, second travel Brobdingnag and third travel Laputa और जो फोर्थ और फाइनल ट्रैवल है वो हाइनमलैंड का है। So well first of all I will introduce the Gulliver's Travels. Gulliver's Travels में लेमुअल गलिवर एक बेसिक प्रोटैगनिस्ट है या बेसिक हमारा बुनियादी किरदार है। Gulliver's Travels 1720 और 1725 के दरमियान लिखा गया, जबकि इसे 1726 में पब्लिश करवाया गया। इसका जो बेसिक जेनर है वो सटायर है। इसका पॉइंट फर्स्ट पर्सन या पॉइंट ऑफ और इसका point of view first person है। इसकी सेटिंग इंग्लैंड और अननाउन सिटीज़ में हुई है, जहाँ पे वो ट्रैवल करके जाता है। और जिस शिप में गलिवर्स सफ़र करके जाता है, जो लिलीपुट की तरफ सफ़र करके जाता है, उस शिप का नाम स्वेलो है। डियर व्यूअर्स, यहाँ पे जो हमने डिस्कस किया है इसके फोर ट्रैवल्स, इनमें फर्स्ट ट्रैवल जो लिलीपुट की तरफ करेगा ये बहुत फेमस है। इस पे बहुत सारी मूवीज़ बनी हैं, बॉलीवुड में, लॉली लॉलीवुड में बहुत ज़्यादा इस पे मूवीज़ बनी हैं। और आज हम इस वीडियो में मैं भी फर्स्ट इसके ट्रैवल को ही डिस्कस करने वाली हूँ। So welcome welcome to my channel learning studio 786। Let's start the story. Lemuel Gulliver की पैदाइश इंग्लैंड के नॉटिंघमशायर शहर में हुई थी। इसके वालिदैन एक मामूली घराने से थे। उसे पाकर वो बहुत खुश थे। गलिवर्स के वालिदैन चाहते थे कि वो एक सर्जन बने, जबकि गलिवर्स अक्सर सफ़र के ख्वाब देखता था। वो समुंदर की तलाश में जाने के ख्वाब देखता था। सफ़र के लिए माकूल रहनुमाई ना होने की वजह से गलिवर ने अपने वालिदैन की विश पूरी करने का फ़ैसला किया और वो एक सर्जन बन गया। वो बहुत अच्छा सर्जन था और अपने पेशेंट को बड़े अच्छे तरीके से ट्रीट करता, उनका बहुत अच्छे तरीके से इलाज करता था। इसके बावजूद वो समुद्री वो समुद्री लहरों पर कश्ती के ख्वाब देखता रहता। कई साल गुजर गए, गलिवर की शादी हो गई, इसके दो बच्चे भी थे। वो बहुत ही केयरिंग पर्सन था। वो अपने अपनी फैमिली का बहुत अच्छे से ख्याल रखता, मगर वो अपनी विश कभी ना भुला पाया था। एक बार क्या हुआ कि उसे एक जहाज़ पर कप्तानी की, उसे जब जहाज़ पर कप्तानी की आ, कप्तानी की मुलाजमत मिली तो वो अपनी फैमिली से मशवरे के बाद सफ़र पर रवाना हो गया। डियर व्यूअर्स, ये सफ़र फोर्थ मई 1699 को शुरू हुआ था। जो कहती हैं फिफ्थ नवंबर 1699 को हुआ था तो ये गलत है। यह फोर्थ मई 1699 को ये सफ़र उसका स्टार्ट हुआ और ये सफ़र इसने एशिया में वेस्ट इंडीज़ की तरफ सफ़र शुरू किया था। वो बहुत खुश था। शुरू में तो ये सफ़र बहुत खुशगवार था। एक दिन क्या हुआ कि समुद्र में तूफ़ान आ गया और ये तूफ़ान बहुत बड़ा था। पानी की बड़ी बड़ी लहरें कश्ती से टकराने लगी और जल्द ही कश्ती डूब गई। गलीवर ने जान बचाने के लिए तैरना शुरू कर दिया। वो तैरता रहा तैरता रहा, उसने हिम्मत नहीं हारी। अलबत्ता उसे लगता था कि ये उसकी ज़िंदगी का इख्तिताम हो, लेकिन समुद्री लहरें उससे उसके इस फैसले को कि वो ज़िंदा रहना चाहता था उसे बार बार तोड़ रही थी और उसे वो उठा उठा के गहरे समुंदर में धकेल देती। खुशकिस्मती से गलीवर ने अपनी कोशिश तर्क नहीं की और उसे एक बहुत बड़ी लहर ने, वही लहर जो उसे समुंदर में फेंक रही थी, उससे उठा के एक जजीरे पे पटक दिया। अब गलीवर इस जजीरे पर बेहोश पड़ा था। वो गहरी नींद में सोया। जब उसे होश आया तो उसे अपनी बैक पर कुछ फील हुआ। उसे लगा कि वो ज़मीन से चिपक गया है या उसे ज़मीन पे गाड़ दिया गया है। उसने उठने की कोशिश की वो, लेकिन वो उठ ना सका। उसे लगा कि शायद वो बहुत थक गया है, लेकिन जल्द ही उसे अपने जिस्म पर कुछ चलता हुआ महसूस हुआ। उसने देखा कि उसका जिस्म और बाल रेत से बंधे हुए हैं और वो उस एक छोटे से शख्स को देख के हैरान रह गया जो गलीवर की छोटी उंगली जितना था। गलीवर बहुत परेशान हुआ। उस छोटे शख्स ने गलीवर से पूछा, क्या तुम हमारे लिलीपुटियन जजीरे पर कब्ज़ा करने आए हो? नहीं तो तुम हमारे जजीरे पर क्या कर रहे हो? क्या तुम हमें खाने आए हो या तुम्हें ब्लेस ब्लेफस्कू ने भेजा है? लेकिन गलीवर को कोई समझ नहीं आ रही थी कि उससे किस तरह से पूछा जा रहा है या सवाल जवाब किए जा रहे हैं। तो वो सबसे पहले बोला, मेरा नाम लेमुअल गलीवर है, मैं कोई भूत नहीं हूँ। मेरी कश्ती एक तूफ़ान में तबाह हो गई थी, मैं थक गया हूँ। इस सिपाही ने गलीवर पर थोड़ा यकीन कर लिया। फिर सिपाहियों ने उसे शहर ले जाने का फ़ैसला किया ताकि बादशाह उसकी किस्मत का कोई फ़ैसला सादर करे। पंद्रह सौ घोड़े मंगवाए गए और इस पर एक गाड़ी को बनाया गया, वो गाड़ी जिस पे इसे खींच के ले जाया जाएगा। और उस गाड़ी पर तकरीबन नौ सौ लोगों ने इसे बांध कर सवार किया।
ताकि गलीवर को शहर ले जा सके। गलीवर बहुत हैरान था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इतने छोटे छोटे लोग भी हो सकते हैं। दूसरी तरफ छोटे छोटे लोग उस गलीवर को देख रहे थे जब वो उस शहर में पहुँचे। उसमें मर्द, औरतें सब बहुत परेशान थे और हैरान होकर देख रहे थे क्या ये कोई भूत तो नहीं है। सिपाहियों ने सारी कार्रवाई बादशाह को सुनाई। बादशाह ने ये सारी कार्रवाई को खामोशी से सुना। फिर इसने कहा कि हम इस पर कोई एतबार नहीं कर सकते। बादशाह ने गलीवर से बात करने का फ़ैसला किया तो गलीवर को समझ आ गया कि ये उनका बादशाह होगा। तो उसने बहुत अदब से बात की और बताया कि वो इंग्लैंड से आया है। तमाम लोग बहुत तवज्जो से बात सुन रहे थे। बादशाह ने जब उसकी सारी बात सुनी कि कैसे उसकी कश्ती तबाह हो गई, कैसे वो वहाँ पे पहुँचा, तो वो कुछ हद तक तो सेटिस्फाइड हो गया। फिर बादशाह ने गलीवर को एक मौका देने का फ़ैसला किया तो गलीवर भी थोड़ा सेटिस्फाइड हो गया और लोगों ने उस सब को वेलकम कहा। अब गलीवर के पाँव में बेड़ियाँ डाल दी गई। गलीवर वहाँ लोगों ने उसे बहुत वेलकम कहा ताकि इस बात बादशाह के फ़ैसले से वो बहुत खुश हुए कि बादशाह ने उसे कम अज़ कम एक मौका तो दिया ताकि पता चल सके कि क्या वो सच बोल रहा है। बादशाह अब थोड़ी हद तक सेटिस्फाइड हो गया, लेकिन उसने कहा कि गलीवर के पाँव में बेड़ियाँ डाल दी जाएं और गलीवर को शहर से दूर एक वीरान जगह पर ठहराया गया। वो इस इमारत में पूरा आ सकता था। लिलीपुट के लोगों ने इस देवनुमा इंसान की बहुत केयर की और हर रोज़ लोगों का एक ग्रुप खाने का एक खाने की एक गाड़ी लेकर आता और लोगों ने मिलकर फिर उसका सूट भी तैयार किया और उसे एक गिफ्ट के तौर पर पेश किया। गलीवर ये कपड़े वगैरह और ये गिफ्ट देखकर बहुत खुश हुआ और उसने पहन कर लोगों को दिखाया। फिर इसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता लोगों से घुल मिल गया। गलीवर अब मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उनको इंटरटेन करता। कभी उनके पाँच पाँच इंच के उन लोगों को अपने हाथों पर बिठाकर पूरे शहर का मुआयना करवाता और उनका एक व्यू पेश करता और इस तरीके से लोग बहुत इंटरटेन होते थे। कभी वो उनको सबको मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ करते हुए देखता, कभी वो उनके साथ खेल कूद में उनको शरीक हो जाता, उनसे बात करता, लेकिन उन्हें देखता रहता। इस तरह लोग उससे बहुत खुश थे।
एक दफ़ा क्या हुआ कि लिलीपुट में एक कंपटीशन हो रहा था, जिसमें एक रस्सी पर ज़मीन, रस्सी को ज़मीन के ऊपर बांधा जाना था और लोग उससे एक एक करके गुजर रहे थे, लेकिन बहुत खौफजदा थे। गलीवर ने बादशाह से दरियाफ्त किया तो बादशाह ने कहा यह वफ़ादारी और बहादुरी की आजमाइश है, जो इस टेस्ट में कामयाब होगा उसे फ़ौज का जर्नल बनाया जाएगा। गलीवर ने बादशाह से रिक्वेस्ट की कि बादशाह सलामत, रस्सी रस्सी बहुत ऊंची है, अगर वो गिर जाएंगे तो उनकी ज़िंदगी को भी ख़तरा लाहिक हो सकता है। क्या वफ़ादारी का सबूत जान से बढ़कर है? ये सवाल किया था गलीवर ने। लेकिन उसने रस्सी का, इस पर बादशाह कोई जवाब ना दे सका तो इसने रस्सी का गट्टा मंगवाया। जब उसने रस्सी का गट्टा मंगवाया तो रिड्रेसल ने, रिड्रेसल उस फौज का जनरल है, रिड्रेसल ने बादशाह के हुक्म से गलीवर की मदद करने को बहुत पसंद किया और वो जल्दी से एक बहुत बड़ी रस्सी लेकर आ गया। अब गलीवर ने क्या किया, गलीवर ने उस रस्सी को काट काट कर उसका एक जाल बना लिया। उस जाल को उसने वो जो रस्सी बांधी हुई थी उसके नीचे कस कर बांध दिया ताकि अगर कोई उस ऊपर रस्सी से गुज़रते हुए गिर जाए तो वो उस जाल में गिरे और उसकी जान बच जाए। उसकी ये रहम दिली देखकर तमाम लोग बहुत खुश हुए। तमाम लोगों ने उसे दाद दी। बादशाह भी खुश खुश हो गया और इनाम के तौर पर उसे आज़ाद कर दिया और बेड़ियाँ उसके पाँव से हटा दी गई। अब वो बहुत खुश था, वो हर जगह अपनी मर्ज़ी से जा सकता था। गलीवर ने लिलीपुट वालों का आहिस्ता आहिस्ता दिल जीत लिया। अब बादशाह भी अपने मुल्क के मसलों में इससे सलाह लेता और अपने दुश्मन ब्लेफुस्को के बारे में भी उसे बताता। गलीवर ये तमाम बातें बहुत ध्यान से सुनता। एक दिन गलीवर को दरबार में बुलाया गया। दरबार में बुलाया और उसे बताया गया कि ब्लेफुस्को हम पर हमला कर रहा है। ब्लेफुस्को इन हम पर हमला कर रहा है। तो ये बात सुनकर गुलिवर भागता भागता साहिल पर आया। जब वह साहिल पर गया तो इसने जहाज़ों का एक बेड़ा देखा और उस बेड़े पे बहुत ज़्यादा हथियार लगे हुए थे। गलीवर जहाज़ों की तरफ चला गया। इन गलीवर को इतना बड़ा एक इंसान देखकर ब्लेफुस्को के लोग घबरा गए, वो बहुत परेशान हुए। उन्होंने उस पर हमला कर दिया, लेकिन गलीवर पर उसका कोई भी असर ना हुआ, उसे सिर्फ मामूली सी चोटें आईं। ये सब देखकर ब्लेफुस्को के लोग बौखला गए और उन्होंने हमला तर्क कर दिया। इतने में गलीवर ने उस उन कश्तियों की तमाम रस्सियों को पकड़ा और खींच कर साहिल की तरफ ले आया।
अब वो जब इन लोगों को लिलीपुट की तरफ लेकर आ रहे थे तो तमाम फ़ौज ने गलीवर की इस मदद को सराहा। बादशाह भी इससे बहुत खुश हुआ। अब बादशाह लालच में आ गया। बादशाह ने गलीवर से कहा कि जाओ ब्लीफुस ब्लीफुस्को के सारे जहाज़ खींच के ले आओ। तो गलीवर ने कहा, बादशाह सलामत, उनके वो जहाज़ जो हम पर हमला करने आए थे, मैं वो सारे ही ले आया हूँ। कुछ जहाज़ उनके पास हैं लेकिन वो हमला नहीं करेंगे, वो अपने साहल पे मौजूद है, तो हमें उन्हें नहीं छेड़ना चाहिए ताकि अगर कोई उन पे हमला करे तो वो अपना आप बचा सकें। बादशाह को इसकी इस बात पर बहुत गुस्सा आया और वो इससे नाराज़ हो गया। इसी दौरान क्या हुआ कि गलीवर जो है बादशाह की इसने नाफरमानी तो कर दी और बादशाह भी इससे नाराज़ है, नाखुश है, और लेकिन गलीवर को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि उसे लगता है कि वो बिल्कुल सही कर रहा है। इसी दौरान एक दफ़ा ये हुआ कि बादशाह के महल में आग लग गई। ये आग बहुत तेज़ी से फैल गई। जब गलीवर को इस बात का पता चला तो वो भागता हुआ बिल्डिंग पे आया। उससे और तो कुछ ना सूझा और उसने उस बिल्डिंग पर, क्योंकि वो बहुत बड़ा था जसामत में, उसने वहाँ पे खड़ा होकर उस पर यूरिन कर दिया, जिससे बादशाह और मलका को इस पर बहुत गुस्सा आया। अब तो बादशाह नफ़रत करने लगा इससे और इसने उसे सज़ा देने का फ़ैसला किया। एक दिन रिड्रेसल गलीवर से मिलने आया और उसे बताया कि बादशाह ने तुम्हें सज़ा देने का फ़ैसला किया है, वो तुमसे नाखुश हैं। गलीवर लिलीपुट को छोड़कर ब्लेफुस्को की तरफ चला जाए। अब उसने सोचा कि मैं ब्लेफुस्को की तरफ कैसे जाऊंगा। तो गलीवर ने कहा, तो रिड्रेसल ने कहा कि लास्ट टाइम जब तुमने हमारी मदद की थी तो वहाँ पे कैप्टन ने कहा था कि ब्लेफ मैं ब्लेफुस्को के किंग को लिखूँगा कि गलीवर बहुत अच्छा इंसान है और इसने बहुत अच्छा हमारे हक़ में फ़ैसला किया था। जब ये बात सुनी तो गलीवर ने लिलीपुट को छोड़कर ब्लेफुस्को की तरफ जाने का फ़ैसला किया। जब वो जा रहा था तो वो पानी में तकरीबन कमर तक डूब गया। आहिस्ता आहिस्ता जब वो ब्लेफुस्को के साहिल तक पहुंचा तो देखा वहाँ पे ब्लेफुस्को का किंग और उसकी आर्मी पहले से मौजूद हैं, शायद उन्होंने उसे आते हुए देख लिया था, लेकिन ब्लेफुस्को के बादशाह ने उस पर हमला नहीं किया। गलीवर ने उसे मदद मांगी। ब्लेफुस्को का बादशाह बहुत रहमदिली से पेश आया और उसने समुद्र और उसे घर देने का फ़ैसला किया। अगले दिन जब अगले दिन जब गुलिवर वहाँ साहिल पे फिर रहा था तो उसे एक कश्ती नज़र आई। उसने बादशाह से रिक्वेस्ट की कि अपनी कश्तियाँ भेजकर इस बड़ी कश्ती को खींच के लाया जाए। सो ऐसा ही किया गया। अगले कई दिनों तक सिपाहियों ने मिलकर बहुत सारी कश्तियों की मदद से वो कश्ती खींचकर साहिल पर ले आए।
अब वो कश्ती कुछ टूटी हुई थी तो वो बादशाह के हुक्म पर इस कश्ती की मुरम्मत शुरू कर दी गई। गलीवर अब बहुत ज़्यादा खुश था कि अब वो अपने मुल्क वापस जा सकता है। ब्लेफस्को के बादशाह ने हुक्म दिया कि जितना अच्छे से हो सके उस कश्ती की मुरम्मत की जाए, उसको सेट कर दिया जाए। तकरीबन एक हफ्ते के अंदर अंदर कश्ती की मुरम्मत कर दी गई और उस कश्ती में मुनासिब पानी, खुराक और फलों का ज़ख़ीरा भी कर दिया गया ताकि सफ़र से वापसी पर गलीवर को कोई भी मसला पेश ना आए। अब ब्लेफुस गलीवर ने ब्लेफुस्को के किंग को खुशाम अल्लाह हाफिज़ कहा और अपने सफ़र पर रवाना हो गया। डियर स्टूडेंट्स, अब गलीवर अपने घर पहुंच चुका है। वो अपनी फैमिली से मिला, सब बहुत खुश थे और अब वो उसे अपने सफ़र की कहानियाँ सुनाने के लिए अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ था। इसी दौरान हमने देखा कि गलीवर अपने शहर नॉटिंघमशायर में सेवनटीन ज़ीरो टू यानी सेकेंड ट्वेंटी फोर अप्रैल seventeen zero two को पहुंचा। यहाँ पे इस नावल के पहले सफ़र का इख्तिताम होता है।